भारत के पहले सुपर हीरो शो shaktimaan के लिए आज तक देश के हर इंसान के दिल में प्यार है। यह वही सुपर हीरो था जो भारतीय संस्कृति के साथ अपनी सुपर पावर के जरिए हर चेहरे पर मुस्कान को लेकर आता था। इस किरदार को निभाकर mukesh khanna ने भी खुद पर लगा भीष्म पितामह का टैग हटाया था और हर बच्चे के चहेते हो गए थे। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस किरदार को गढ़ने के लिए उन्होंने 3 हॉलीवुड फिल्मों से प्रेरणा ली? चौंक गए ना? चलिए आपको बताते हैं पूरा किस्सा। दरअसल हाल ही में इस शो को 24 साल पूरे हो चुके हैं। इस मौके पर शो के लीड कलाकार mukesh khanna ने कई खुलासे किए हैं। mukesh khanna ने बताया है कि शो में shaktimaan के उड़ने की तकनीक से लेकर गंगाधर के आगे के दांत हॉलीवुड फिल्म से कॉपी किए थे। हाल ही में mukesh khanna ने अपने YouTube channel bheeshm international में the Mukesh Khanna show के नाम से एक वीकली चैट बनाया है। इस सप्ताह इस शो के गेस्ट काफी खास रहे, जो mukesh khanna के shaktimaan के डायरेक्टर दिनकर जानी थे। इस बातचीत में यह जानकारी खुद दिनकर और mukesh khanna ने दी कि shaktimaan के किरदार को गढ़ने में इन्होंने कहां-कहां से क्या लिया। सुपरमैन। इस स्पेशल बातचीत के दौरान mukesh ने कहा, मैं ये मानता था कि हम केवल सुपरमैन बना रहे हैं। सुपरमैन का दूसरा रूप क्लार्क केंट भी प्रेस में काम करता है और गंगाधर भी प्रेस में ही काम करता है। यानी आप समझ सकते हैं कि यह गंगाधर का पत्रकार वाला आइडिया सुपरमैन से लिया गया था। मास्क। इस वीडियो में mukesh khanna आगे कहते हैं कि हमने shaktimaan का उड़ना सुपरमैन से अलग किया था। हमने गोल गोल घूमकर उड़ने की स्टाइल shaktimaan को दी, जो हॉलीवुड की सुपर हीरो वाली फिल्म मास्क से प्रेरित रहा। The naughty professor. आपको याद हो तो इस सीरियल में गंगाधर के आगे के 2 दांत बाहर थे। mukesh और दिनकर की बातचीत में यह सामने आया कि यह concept Hollywood film the naughty professor में जेरी ल्यूइस के किरदार से लिया था। बता दें कि इस फिल्म में भी किरदार के 2 रूप दिखाए गए थे।